नमस्कार आप देख रहे हैं प्रमार्थावाज हरे पेड़ों की अंदा दुंद कटान से बिलुक्त होती जा रहे हैं पक्षियों की विभिन प्रजातियां नहीं दिखता पक्षियों का कलरभ यूपी के अमेठी जनपत में ग्रामीर आंचलों में बर्तवान समय में छोटी छोटी रंगीन पक्षियों एवम चुडियों की विभिन प्रजातियां धीरे धीरे बिलुक्त होती जा रही हैं लोग की माने तो उनके बच्पन के समय दिखाए पढ़ने वाली सैकडों पक्षियां अब इस समय नहीं दिखाए देती बताते चले कि हलकी हलकी ठंड होने से बसंद रिदु तक भारी संक्या में छोटे बड़े पक्षियों की बड़े बड़े जुन प्राता के समय उतर दिखाए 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 और आहार बिहार एवम दाना चुगने हेतु आस्मान में नज़राते थे लेकिन शाम ढलते ही उसी तरह जुन्ड के जुन्ड दक्षिर से उतर दिखाए को राज विश्राम वसेरा हेतु लोटते लेकिन अंदा दुन हरे पेडों की कटान से पक्षियों की रैन वसेरे यानि घोसलों के लिए अब कोई जगय नहीं बची तो धीरे धीरे पक्षियों की प्रजातियां घटती जा रही है जिसके चलते पक्षियों की विभिन प्रजातियां बिलुप्त हो चुकी है काफी बर्सों से हरियाली पर बढ़ रहे संकट हो रही अंदा धुन्द पेडों की कटान को लेकर बन विभाग भी पेडों की स्टरक्षर की प्रति जाकरुक नहीं देखा जा रहा जिसके चलते पक्षियों पर संकट की बादल मंडरा रहे और पक्षियों का कलरब अब देखने को नहीं मिलता हाला कि पसुपक्षियों की स्टनक्षर का जिम्मा उठाने वाली जिम्मेदार भी बेखबर हैं जिसके चलते पक्षियों की जान खत्रे में है अमेठी से जिला प्रवारी राम दिरजियादव के साथ बिलाल एहमत की विशेश रिपोर्ट